नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। बड़ी खबर है, इस वक्त की खबर है। चिराग पासवान के बारे में आपको हमने थोड़ी देर पहले बताया था कि उनकी एंट्री एनडीए में फिर से हो गई है। कहीं ना कहीं उन्हें न्योता दिया गया है उस संसदीय दल की बैठक में जिसमें सरकार के सारे घटक दलों को न्योता दिया गया था। बजट से पहले ये हर साल होता आया है। इस मीटिंग में चिराग पासवान की एंट्री का सीधे तौर पर मतलब ये निकाला जा रहा था कि नीतीश कुमार की बात नहीं सुनी जाएगी और जदयू अगर गठबंधन से बाहर जाना चाहती है तो वो उसके लिए स्वतंत्र है। लेकिन अब खबर ये आ रही है कि चिराग पासवान की इस मीटिंग में मौजूदगी नहीं रहेगी, यानी चिराग पासवान इस मीटिंग में नहीं जाएंगे। अब पूरी खबर क्या है समझ लीजिए। चिराग पासवान को इस मीटिंग में जाना था, लेकिन उन्होंने कह दिया कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है और वो इस मीटिंग में नहीं जाएंगे। हालांकि हमने लोजपा के कई लोगों से बातचीत करने की कोशिश की, किसी ने इस बात की पुष्टि नहीं की है। इसका मतलब क्या निकलता है? इसका मतलब ये निकलता है कि चिराग पासवान इस मीटिंग का हिस्सा नहीं होंगे। नीतीश कुमार उस परिस्थिति में, जदयू उस परिस्थिति में नहीं जाएगी जहां से उसे बेचैन होकर कोई डिसीजन लेना पड़े। लेकिन ये सब हुआ क्यों? दो कारण इसके मुख्य हो सकते हैं। एक कारण कि जेन्युइनली चिराग पासवान की तबीयत खराब हो, जो कि संभव नहीं है, क्योंकि अगर वो नहीं जा रहे होते तो ये संसदीय दल की बैठक थी, वो अपने सांसदों को भेज सकते थे। लेकिन खबर यह है कि उनके सांसद भी नहीं जाएंगे, यानी इस पूरी मीटिंग का हिस्सा एलजेपी नहीं होगी। अब यहां से एक और रास्ता निकलता है। हो सकता है चिराग पासवान को भाजपा ने मना कर दिया हो। भाजपा ने देखते हुए कि अगर ऐसा होता है तो नीतीश कुमार आज के आज कोई डिसीजन ले लेंगे और इससे घाटा केवल और केवल भाजपा का ही है, क्योंकि चुनाव अगर फिर से होते हैं तो भाजपा फिर से उतना मेहनत नहीं कर पाएगी, क्योंकि उसका सीधा तौर पर भाजपा का अभी एकमात्र ध्येय है बंगाल के चुनाव को जीतना, लड़ना और वहां ममता को डिसलॉज करना। ऐसी परिस्थिति में वो नहीं चाहेंगे कि इससे पहले एक और चुनाव हो जाए, और वो भी Bihar का, जिसे वो काफी हद तक जीत चुके थे। यहां से दो बातें और हैं, यानी यहां से आपको समझना पड़ेगा कि आखिर चिराग पासवान को लेकर भाजपा मिक्स्ड सिग्नल्स क्यों दे रही है। क्यों भाजपा का एक धड़ा चाहता है कि चिराग पासवान की एंट्री हो जाए और एक धड़ा जो है वो ये चाहता है कि चिराग पासवान की एंट्री न हो। इसके पीछे कारण है, जहां आपको पता होगा कि Bihar में भाजपा के दो धड़े हैं पहले से मौजूद, जिसमें से एक धड़े को काफी कमजोर किया गया इस Bihar की राजनीति से सुशील मोदी को बाहर करके राज्यसभा भेजकर, वहीं आपको पता होगा कि कई नेता भाजपा के Bihar के दिग्गज जो सुशील मोदी के खेमे के थे वो अभी भी शंटिंग में पड़े हुए हैं। इनको क्यों रोका गया है और ये कौन सा धड़ा है? ये वो धड़ा है जो नीतीश कुमार के प्रो है, यानी नीतीश कुमार के साथ रहना चाहता है। वहीं दूसरा धड़ा है जो स्वावलंबी होना चाहता है, स्वतंत्र होना चाहता है, जो अपने दम पर सरकार बनाना चाहता है। जिस धड़े में आपको हमने बताया था कि भूपेंद्र यादव हैं, नित्यानंद राय हैं, संजय जायसवाल हैं, लेकिन केंद्रीय नेतृत्व तक इन दोनों की बातें पहुंचती हैं। जहां एक तरफ इस वक्त को बहुत कंड्यूसिव यानी उपयुक्त नहीं बताया जा रहा है Bihar में गठबंधन तोड़ने का, इस पहले धड़े के द्वारा, सुशील मोदी के धड़े द्वारा। वहीं दूसरा धड़ा जो है वो चाहता है कि नीतीश कुमार के सामने भाजपा अब तो कम से कम ना झुके, लेकिन आज भाजपा को फिर झुकना पड़ा। यानी आपको मानना पड़ेगा कि वो जो धड़ा जो नीतीश कुमार के साथ रहता है वो काफी प्रभावी अभी भी है। यानी आपको इससे समझ में आ रहा होगा कि भले ही काट छाट भाजपा ने कर दी है, लेकिन अभी भी उस धड़े का कहीं ना कहीं जो प्रभाव है Bihar भाजपा पर वो है। और नीतीश कुमार को लेकर केंद्रीय नेतृत्व के जो जो सोचने की क्षमता है उस पर भी वो प्रभाव डाल देते हैं। यानी अमित शाह और नरेंद्र मोदी के थॉट प्रोसेस को पूरी तरह से चिराग पासवान को लेकर उन्होंने हॉक कर लिया, यानी हाईजैक कर लिया है। अब इससे होता क्या है, देखिए, भाजपा बिल्कुल चाहती है कि Bihar में चुनाव हो, जो भी हो, लेकिन सरकार उनकी अपने हिसाब से बने, नीतीश की आवश्यकता न पड़े। लेकिन मौजूदा स्थिति में जहां नीतीश कुमार के पास कई ऑप्शन है सरकार अलग से बनाने के या चुनाव में जाने के, भाजपा के पास केवल एक ऑप्शन है कि वो चुनाव करा ले। और ऐसी स्थिति में भाजपा क्यों नहीं है ये मैंने आपको बता दिया है। लेकिन चिराग पासवान का इस मीटिंग में न मौजूद हो पाना कहीं ना कहीं मौजूदा आज एक जो बड़ा क्लैश होने वाला था जदयू और भाजपा के बीच में सीधे तौर पर, उसे रोक लिया गया है। आगे चल के मैं आपको स्पष्ट बता दूं कि जैसे ही केंद्रीय मंत्रिमंडल का विस्तार होना होगा, जैसे ही चिराग पासवान की पार्टी में आपको पता है कि उनके जो एकमात्र विधायक हैं उनको नीतीश कुमार ने अपने पाले में कर लिया है, कभी भी औपचारिक घोषणा हो सकती है। मंत्रिमंडल का Bihar में विस्तार होगा, अगर कुछ संभावनाएं उनके लिए बनेंगी या आयोग की संभावनाएं बनेंगी तो आप देख सकते हैं कि सीधे तौर पर एक बड़ा जो हमला है वो हो सकता है लोजपा के ऊपर जदयू का। लेकिन उससे पहले भाजपा ने जो आग लगाई थी उस आग को भाजपा ने खुद ही बुझा दिया है, यानी आगे चल के कोई संभावना नहीं बन सकती है। फिलहाल लोजपा की एंट्री का रास्ता बंद हो गया है। चिराग पासवान को आप आज एनडीए से बाहर ही मानिए। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।